नमस्कार, मैं पंकज पंत चंडीगढ़ से। आज आपके सामने जो मैं मुद्दा लेकर आया हूँ वो मुद्दा मेरा नहीं, आपका नहीं, मेरे शहर का नहीं, ये पूरे समाज का मुद्दा है। किसी धर्म जाति, एक धर्म जाति देश या किसी और का मुद्दा नहीं है, ये पूरे देशवासियों का मुद्दा है। हाँ जी, मुद्दा ये है कि फेसबुक के ऊपर जो अश्लीलता बढ़ते जा रही दिन बर दिन, उस मुद्दे को लेकर मैं आपके सामने आया हुआ हूँ। मैं ये चाहूँगा कि जैसे कि आप लोग भी देखते होंगे फेसबुक के ऊपर चाची, ताई, मामी, मौसी, यहाँ तक कि सास ससुर के रिश्ते को लेकर भी गंदी वीडियोस बनाई जाती है, जो कि सरासर गलत है, हमारी संस्कृति के ख़िलाफ़ गलत है, हमारी भावनाओं के साथ खेला जा रहा है, हमारे रिश्तों के साथ खेला जा रहा है। नग्न प्रचार चल रहा है फेसबुक के ऊपर आज की डेट के अंदर। आजकल ये फेसबुक वो नहीं रहा जहाँ रिश्ते हुआ करते थे, जहाँ मोहब्बतें हुआ करती थी। आजकल फेसबुक एक धंधा बन चुका है, नग्न प्रचार का धंधा बन चुका है। और इसके साथ साथ जितने भी जो प्रैंक करते हैं, अरे पहले प्रैंक बना करते थे हंसी के लिए, दुख भुलाने के लिए, हंसी के माहौल को पैदा करने के लिए, और आजकल प्रैंक, गंद प्रैंक, अभद्र भाषा का प्रैंक, इतनी अडल्ट भाषा का प्रैंक किया जा रहा है कि जिसे देखकर मैं आपको सही बताऊं कान फटने को तैयार हो जाते हैं। मुझे नहीं पता कि आप लोग ये लोग कैसे देखते हैं, क्योंकि मैं देखता हूं उसके ऊपर कि चार चार मिलियन व्यूज़ होते हैं, पर कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं है। अरे वो तो गलत कर रही हैं कि जो कि इस तरह के रिश्तों के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, बच्चों को बिगाड़ रहे हैं, लोगों के मानसिकता से खेल रहे हैं, बट उससे बुरा तो हम कर रहे हैं जो शेयर कर रहे हैं, उसके खिलाफ आवाज़ नहीं उठा रहे। इस चीज़ का जो असर पड़ेगा वो मेरे पे या आप पे नहीं पड़ेगा, उस चीज़ का असर पड़ेगा छः साल के बच्चों पे, सात साल के बच्चों पे, पाँच साल के बच्चों पे, दो साल के बच्चों पे, चाहे वो लड़का हो या लड़की। आप इस बात को जानिए, क्योंकि ये लोग एक इंटरनल रेपिस्ट को पैदा कर रहे हैं, जो रेपिस्ट घर पे होता है। अरे बाहर से तो हम एक बार लड़ सकते हैं, बट जो लोग घर में रेपिस्ट को पैदा करने की मुहिम चलाई हुई इन लोगों ने, लोगों के दिमाग के साथ खेला जा रहा है, बहुत गलत है, बहुत ज़्यादा गलत। और रिश्तों को लेकर वीडियोस बनाना, और भी इतनी गंदी वीडियोस, और उनके शब्द अगर आप सुनेंगे तो आपका कलेजा फट जाएगा कि दामाद क्या सास से ऐसी बात कर सकता है। जो रिश्ता माँ और बाप के समान जो रिश्ता हो, उस रिश्ते को लेकर ये लोग ऐसी वीडियो बना रहे हैं। और उनके शब्दों को सुनो, उनके शब्द सुनकर आपका कलेजा ना फट जाए तो मुझे बोलना। और मैं आपको ये बात बोलना चाहूँगा कि ये जो चीज़ें हो रही हैं या जो चीज़ें स्टार्टिंग हुई है वो सन 2019 से, जब से अजीत मोहन जी जो कि फेसबुक इंडिया के सीईओ हैं करंट डेट में आज के, उनके आने के बाद ये चीज़ें फेसबुक पे अपलोड होना स्टार्ट हुई हैं। मैं मानता हूं कि अजीत मोहन जी ने हमें लाइव वीडियो का ऑप्शन दिया, अपनी बात रखने का ऑप्शन दिया, लाइव कॉन्टैक्ट करने का ऑप्शन दिया, बट उसके साथ साथ उन्होंने फेसबुक के ऊपर गंदगी दी, हवस की भावना दी, हर रिश्ते को मजबूर किया, हर रिश्ते को झंझोड़ा, हर रिश्ते को बदनाम किया। और आज की डेट में आलम यह है कि आप किसी रिश्ते में विश्वास नहीं कर सकते। ये लोग हमारी मानसिकता को बदल रहे हैं। अरे नकली आईडी चल रही है फेसबुक के ऊपर टोटली टोटली, जो लड़के हैं लड़कियां बन के आईडी बना के औरतों के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, उनकी भावनाओं के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, फरेब चल रहा है। ऊपर से ऊपर ये कि ये लोग फेसबुक के ऊपर ऐड प्रदर्शन करते हैं कि please call me on night, live chat, live Bigo, लाइव हॉट सेक्स आप कर सकते हैं। अरे क्यों भाई, क्या हमको नहीं पता कि ये सब चीज़ें भी होती हैं? आपका बताना ज़रूरी है। अरे शर्म करो कुछ, शर्म। फेसबुक के ऊपर बच्चे भी हैं, बूढ़े भी हैं, लड़कियां भी हैं, बहनें भी हैं, माताएं भी हैं, हम सब हैं फेसबुक के ऊपर। फेसबुक एक सोशल मीडिया है, आपके बाप की जागीर नहीं है जो आप लोग इस तरह पब्लिक प्लेस में गंदगी फैला रहे हैं। अरे जिस तरह पब्लिक प्लेस में दारू सिगरेट पीना, जर्दा गुटखा खाना आदि दंडनीय अपराध है, तो public platform social media Facebook के ऊपर अश्लील वीडियो चलाना कहाँ का पुण्य काम है? मैं पूछना चाहूँगा अजीत मोहन जी, कहाँ का पुण्य काम है? अरे क्या किसी को नहीं पता ये सब चीज़ें हो रही हैं देश के अंदर? फेसबुक के ऊपर दिमाग में हवस भरा जा रहा है, जिसके वजह से रेप रेप की रेटिंग बढ़ रही है और रेप उनके साथ हो रहा है जो मासूम बच्चे हैं, उनके साथ रेप हो रहा है आपकी वीडियोस देख देख के। ये मालूम है आप लोगों को? पर मुझे नहीं पता कि ये आज तक आवाज़ क्यों नहीं उठाई, हमारे आईटी सेल ने क्यों नहीं उठाई, आईटी मंत्री ने क्यों नहीं उठाई, साइबर सेल के लोगों ने क्यों नहीं उठाई है? आपसे मेरी यही गुजारिश है, दोनों हाथ जोड़ के, मैं पंकज पंत चंडीगढ़ से अभियान चलाया हुआ हूँ, अश्लीलता मुक्त फेसबुक अभियान। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस अभियान में आप जुड़ें, इसको सपोर्ट करें, मेरे कंधे से कंधा मिला के चलें, ताकि हम इस तरह की एक्टिविटी को टोटली ख़त्म करें, बंद करें। मेरी दरख्वास्त है मौजूदा सरकार से भी, सारे विपक्ष पार्टियों से भी, और शिवसेना, बजरंग दल, आरएसएस और जितने भी धार्मिक संगठन हैं और जितने भी मेरे देश के अंदर एनजीओ चल रही हैं या जितने भी महानुभाव मेरे फेसबुक के ऊपर जिनके फॉलोअर्स बहुत ज़्यादा हैं, उन सबसे रिक्वेस्ट है कि इस पर अपनी आवाज़ उठाएं, अपने व्यूज़ दें, इस चीज़ को लेकर आगे आए, ताकि हम इस चीज़ को प्रॉपर बंद कर सकें। और अजीत मोहन जी, और अजीत मोहन जी, आपको मैं ये बताना चाहूँगा, जो इस टाइम की सीईओ ऑफ फेसबुक इंडिया के सीईओ हैं करंट में, आप लोगों के माध्यम से जहाँ तक ये वीडियो जाएगी इतना शेयर करें इस वीडियो को ताकि अजीत मोहन जी तक ये वीडियो जाए। अगर उनको मालूम है तो भी ठीक, अगर नहीं मालूम तो मालूम पड़े और ये सारे पेजेस को बंद करे, इनके खिलाफ लीगल एक्शन ले। अदरवाइज अजीत मोहन जी, अगर ये पेजेस बंद नहीं हुए तो बहुत जल्द मैं फेसबुक सीईओ ऑफ इंडिया के अगेंस्ट, मिस्टर अजीत मोहन जी के अगेंस्ट लीगल एक्शन लूँगा। इसमें मुझे आप सब भारतवासियों का साथ चाहिए, किसी भी राज्य का हो, किसी धर्म का हो। तो मैं यही कहना चाहूँगा, इसके खिलाफ एकजुट होकर हम आवाज़ उठाते हैं। ये डिजिटल आंदोलन बोल सकते हैं इसे। तो आपसे ये रिक्वेस्ट है कि अपना साथ दें, अपना हाथ दें, ताकि इस मुहिम को हम आगे चला सके और इस तरह की एक्टिविटी को टोटली बंद कर सके। जय हिंद, जय भारत।